Hello Friends, Welcome back to Sikshavish Shalini Friends, हम लोग RPSC या RSM SSP के राजस्थान में जो previous year competitive exam में science के question थे वो solve कर रहे हैं इस में से इस series में 3 videos में already load कर चुकी हूँ ये 4 वीडियो है, आप इसका link जो है नीचे description में देख सकते हैं और मैं ये series बना रही हूँ तो मैं आप लोगों से ये expect करती हूँ कि आप please इसे share कर देना बाकि अगर आपको अच्छा लगे तो आप मुझे comment कर देना और अगर आपको कोई question नहीं है तो वो भी आप मुझे नीचे comment में डाल कर पूछ सकते हैं मैं उसको अपने अगले वीडियो में involve करके और आपको उसका solution बता दूँगी ठीक है और चलते हैं हमारे वीडियो की तरह आज का हमारा पहला question है which of the most important raw material used in production of cement यानि कि cement के उत्पादन में सबसे महत्पूर कच्चा माल क्या होता है तो इसका answer होगा हमारा lime stone चूने का पत्थर अब चूने का पत्थर तक तो ठीक है हमें confusion कहां पर हो जाती है जिपसम को लेकर कि जिपसम भी तो cement के बारे में हम पढ़ते हैं तब जिपसम के बारे में भी पढ़ते हैं तो मैं आपको बता दूँ कि यह जो जिपसम होता है वो खुद इटसेल्फ एक तरह का cement होता है ठीक है cement बनाने में काम नहीं आता बलकि यह खुद ही एक तरह का cement होता है अब मैं आपको कैसे बताओ, कि जैसे दीवार होती है, उस पे जब सिमेंट होता है, आपने देखा होगा, तो वो थोड़ा रफ होता है, खुरदरा होता है, ठीक है, लेकिन जब उस पे वाइट कलर का सिमेंट कर दिया जाता है, तो दीवार एक दम चिकनी हो जाती है, तो वो उख रुफरी सर्फिस होती है वह किसकी होती है duduk कि उख स्मेंट होती है जससे बीमसंप्रिकार के खittesting भी habitat होता है या आपने कभी देखा होगा छटों पर design बनाये जाते हैं सुन्दर-सुन्दर वो सब P.O.P. से बनाये जाते हैं ठीक है तो तीन तरह के cement हम देख सकते हैं वन इस gypsum, वन इस P.O.P. वन इस cement ठीक है और cement जो बनता है वो बनता है lime stone से तो इसका answer होगा हमारा चूने का पथर अगला question है हमारे पास SI unit of power is of the lens is यानि कि किसी lens की शमता का SI मतरक क्या होता है तो सबसे पहले हम lens की शमता के बारे में देखते हैं तो जो lens की शमता होती है उसे P से लिखा जाता है और ये lens की focal length ही यानि कि focus दूरी के one upon focus दूरी के बराबर होती है ठीक है तो यानि कि शमता बराबर one upon focus दूरी अब मान लेते हैं focus दूरी आपने ली है meter में किसमे ली हुई है meter में और इसे meter में ही लेना compulsory है तो अगर हम focus दूरी को meter में लेते हैं तो lens की शम्ता जो आजाती है वो आजाती है आपकी डाइअफटर में डाइअपटर भी लिखा जाता है डाइअफटर भी लिखाता है ठीक है तो डाइअपटर में आजाती है अब बात यह हो रही है कि अगर यह मीटर में लिया जाता है तो कैसे solve करते हैं इसको देखिए मैं यहाँ पर एक example लेती हूँ कि suppose करते हैं कोई को lens है और उसकी focus दूरी है वो 25 cm है अब चुकि हमने अभी देखा था कि focus दूरी को centimeter में नहीं लिया जा सकता इसे आपको किस में लेना पड़ेगा मीटर में लेना पड़ेगा तो मैं इसे मीटर में convert करूँगी तो कितना हो जाएगा 0.25 मीटर ठीक है अब अगर आपसे पूछा जाए कि शम्ता निकाली है तो आप क्या करेंगे one upon focus दूरी one upon focus दूरी करने के लिए आप क्या करेंगे one upon 0.25 करेंगे ठीक है तो यह answer में कितना आजाएगा four यानिकी four die after आजाएगा तो अगर आपसे numerical पूछ लिया जाए तो आप इस तरह से solve कर देना और मातरक पूछा जाए तो आप die after पर टिक कर देंगे ठीक है चलते है next question की तरह अगला question है हमारे पास निम लिखित मैं से किस युक्ती से विद्धू तूर्जा को यांत्रिकूर्जा में बदला जाता है इसका मतलब है कि आपने विद्धू तूर्जा दी है और उधर से machine चलने लगी है घूमने लगी है कोई भी machine जब घूमती है तो वो यांत्रिकूर् जाता है इसका दूसरा एक्जामपल है mixer वो भी कैसे चलता है आप उसके अंदर विद्धू तूर्जा डालते हो और उसका blade जो होता है वो गूमने लग जाता है ठीक है तो यह fan है या जो आपका mixer है वो तो एक्जामपल है लेकिन उसे कहा क्या जाता है उसे कहा जाता है वि बैटरी में आप रसाइनिक उर्जा को बदल देते हो विद्धू तूर्जा में मैं शॉट में लिख रहे हूँ विद्धू तूर्जा में ठीक है इसके अलावा मैं आपको बदा दूँ कि विद्धू जनित्र में क्या करते हो आप विद्धू जनित्र में यांत्रिक उर् में और जो computer होता है वो तो अरदिचालकों पर काम करता है ठीक है अगला question देखे the lens law of the consequence of the conservation of lens का नियम किस रासी के संरक्षन का परिणाम है तो सबसे पहले तो हमें ये पता होना चाहिए कि lens का नियम क्या कहता है बहुत simple सी बात है कि suppose करते हैं आपके पास एक coil है coil मतलब कोई तार है और जिसको आपने इस तरीके से गुपा के एक circuit बनाए हुआ है यहाँ पर आपने एक ammeter लगा दिया ठीक है जिससे आप क्या नाप रहे हो कि देख रहे हो कि इसमें बिदुधारा है कि नहीं है आपने battery battery कुछ भी नहीं लगई आप battery नहीं लगई तो क्या current आएगा इसमें नहीं आना चाहिए लेकिन क्या होता है अगर आप एक magnet लेते हो चुमबक लेते हो और उस चुमबक को गती करवाते हो जब इस चुमबक को गती करवाएंगे तो इसके अंदर deflection आ जाएगा यानि कि जो ये है आपका emitter उसमें दिखेगा कि ये जो circuit बना हुआ है इस circuit में से बिदुधारा पिरवाहित होने लगी यानि कि simple सी बात है अगर कोई एक circuit है इस तरह का एक circuit है और उसके आसपस आप चुमबक को गती करवा रहे हो पहले इदर फिर इदर तो उसके बज़े से क्या होगा इसके flux में परिवर्टन होगा और इसके अंदर विद्धुधारा उत्पन हो जाएगी तो ये जो कहता है वो उर्जा संरप्छन के नियम पर कार्रे करता है इसको आपको direct या रखना है अच्छा इसके बाद आपका question है secondary cell are those which secondary cell किनको कहते है दो तरह के cell होते हैं एक तो primary और एक secondary प्राइमरी cell होते हैं जैसे मैं बताओ आपको remote का cell होता है या घड़ी का cell होता है और secondary cell होता है जिसे आपके inverter में लगता है या गाड़ियों में लगता है तो ये वो आले cell होते है secondary वाले जो charge हो जाते हैं जैसे मैं बताओ आपको दोबारा पिरवाहित करते हो बापस से चार्ज हो जाती है लेकिन जो घड़ी का सेल है या रिमोट का सेल है वो आपका कभी भी दोबारा चार्ज नहीं हो सकता ठीक है तो जो सेकंडरी सेल होते हैं वो हमेशा दोबारा से चार्ज हो सकते हैं यह जो पेपर में आपको करवा र हैं कि इतने तरह की questions हम यहां करेंगे तो definitely आपका science में कुछ नो कुछ तो फायदा हो जाएगा और जो लोग non science background चे हैं उन लोगों को बहुत डर लगता है तो उन लोगों के लिए मेरा suggestion यह है कि आप डरो मत कुछ questions ऐसे हैं ठीक है numerical type है जिन में आपको हो सकता है लगे कि वही हमसे नहीं हो पाएगा हमें formula नहीं समझ में आ रहा है हमें concept नहीं समझ में आ रहा है बट इस्टिल आप वीडियो को देखो तो कुछ questions ऐसे होते हैं जो direct याद रखने वाले होते हैं जैसे हमने अब इस तार के अंदर हमें क्या करनी है बिद्दो धारा प्रवाहित करनी है अब बिद्दो धारा जब भी इस तार के अंदर प्रवाहित की जाएगी तो इस बिद्दो धारा को यहां चलने में एक ग्रोध का सामना करना पड़ेगा एक पृतिरोध का सामना करना पड़ेगा ठीक है उस पृतिरोध को आर कहा जाता है और यह जो बिद्धुधारा पिरवाहित की जाती है उसे आई कहा जाता है अब बात यह है कि यह जो आई पिरवाहित जो हो रही है इसके अंदर और एक viddarہ है जो कम दूरी पर जाएगी और जादे दूरी पर जाएगी तो बताईए ब्रोध किसमें जादा होगा ब्रोध इसमें जादा होगा आप एक बात बताएं जैसे आप गली में साइकल चला रहे हैं, एक गली छोटी और एक गली बड़ी है और बराबर उनके अंदर बराबर से लोग खड़े हुए है ठीक है तो आप मुझे बताइए कि आपको बिरोध का सामना किसमे ज़्यादा करना बड़ेगा अगर आप ज़्यादा दूर तक चलेंगे तो आपको ज्यादा लोगों का सामना करना पड़ेगा अगर आप कम दूर जाएंगे तो आपको कम लोगों का सामना करना पड़ेगा ठीक है उसी तरह से आप याद रख सकते हैं तो जो R होता है वो directly proportional होता है L के लंबाई पर निर्भड करता है लंबाई जादा तो प्रतिरोद जादा लंबाई कम तो प्रतिरोद कम आप इस वाले formula को भी याद रखना यह हमारे अभी थोड़ी दिरबाद वापस से काम आने वाला है अगले question पर चलते हैं generator देखे यह जो generator है ना इसे generator कहा जाता है और मैं आपको अभी क्या भी दिखा देती हूँ यहाँ पर यह देखे यह generator हमने यहाँ पर देखा था भी electrical generator यानि second option second option में हमने देखा था यांत्रिक उर्जा को विद्ध उर्जा में बदल देता है तो generator में क्या होता है हमने अभी देखा कि वो आपकी mechanical energy को यानि यांत्रिक उर्जा को किस में बदल देता है electrical energy यानि विद्ध उर्जा में बदल देता है यांत्रिक उर्जा को विद्ध उर्जा में बदल दिया जाता है अगला question आपसे पूछा जा रहा है कि how much work is done moving a charge 2 column across the two points having the potential difference of 5 volt 5 volt विबंदर के 2 बिंदों के बीच 2 कुला माविश को ले जाने में कितना कार किया जाता है दो दिन से तीन दिन से जो भी मैं वीडियो बना रही हूँ उसमें मैंने आपको ये वाला बताया है कि ये वाला question जो जूल वाला है कितनी जगे पूछा गया है तीनो पेपर में पूछा गया है और चौता पेपर है आज भी पूछा गया है यानि कि ऐसा कोई भी पेपर शायद ही आपको मिले जहां पर ये question नहीं पूछा जाता अब आप सोच के देखिए कि ये जो कारवाला पूरा section है इस पूरे section को ये जो मैं बता रही हूँ कारवाला विद्धुत में कारव जो होता है इसको अगर हम तयार कर ले तो सोच के देखो एक question तो ready है यानि कि मुश्किल से एक या दो formula याद करेंगे एक या दो मातरक याद करेंगे तो हमारा ये वाला question तो कम सकम गलत नहीं होगा ठीक है यहाँ पर इसका formula होता है W बरावर कारव जो निकालते हैं वो निकालते हैं Q इन्टू V से है ना या कभी-कभी हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं W बरावर I इन्टू T इन्टू V अब मुझे पता है आप confuse हो रहे होंगे या आप सोच रहे होंगे कि हमें ये दोनों formula याद रखने है कब कौन सा लगाना है हमें नहीं पता देखें मैं बता दियूं कैसे लगेगा Q का पता कैसे चलेगा कि Q दिया हुआ है जब भी आपको कुलाम दिया होगा तो इसका मतलब है कि आपको Q दिया है जब भी आपको bolt दिया जाएगा V O L T तो आपको दिया जाएगा V दिया हुआ है जब भी आपको ampere लिखा मिल जाए तो आपको I पता चल जाएगा जब भी आपको second लिखा मिल जाए तो आपको T का पता चल जाएगा और V का पता हमने देखा था V का पता चलता है किसे बोल्ट से ठीक है अब इस question में हमें एक तो बोल्ट दिया हुआ है यानि कि हमें क्या-क्या मिल गया बोल्ट तो तो देखिए कैसे लगाएंगे ऐसे लगाएंगे कि W बराबर कारेप पूछा है क्यू का मान है कुलाम में यानि दो कुलाम और बोल्ट कितमे दिया हुआ है पांच बोल्ट ये लो तो पांच दूनी दस आंसर आ गया और चुकि ये जो होता है वो किस में होता है जूल में तो आंसर आ गया हमारा पांच दूनी दस जूल अब मैं यहाँ पे एक लास चीज़ आपको रिवाइस करवा देती हूँ फटाफट से जिन लोगों ने पुराने वीडियो नहीं देखे हैं तो वो वैसे अपना नुकसान कर रहे हैं वैट कोई बात नहीं देख लिजेगा अब देख लिजेगा कोई डिकत नहीं है यहाँ पे जो कार रहे है ना इसके मातरक को लेके बहुत क्योशन आते हैं इसका एक मातरक तो हमने पढ़ा जूल दूसरा मातरक होता है इसका अर्ग एक मातरक होता है किलो वाट आवर ठीक है इसी को हमने देखा था किलो वाट आवर का ही एक और नाम होता है इसी को कहा जाता है यूनिट ठीक है अब आप मुझे बताएंगे कि जूल को अगर अर्ग में बदलना है तो कैसे बदलेंगे और अगर मुझे जूल को किलो वाट आवर में बदलना है तो कैसे बदलेंगे ठीक है ये क्योशन पूछा गया है ये वाला क्योशन जूल को किलो वाट आवर में कैसे बदला जाता है ये क्योशन पूछा जाता है ठीक है तो ये तीन यूनिट होती है या अगले कर्शन तो बहुत असान है और थोड़ा मज़ेदार सा भी है यह लीजे अगर आप एक समतल दर्पन के सामने खड़े हैं ठीक है और आपने दाएं बाएं बाएं कान को दाएं हाथ से छुआ है तो क्या होगा देखो सिंपल सी बात है अगर आप इधर ऐसा पी लिखते हैं तो इधर ऐसा पी दिखाई देता है ठीक है यानि यह लेटरल इंवर्टेड होता है तो अगर दाएं हाथ होगा तो बाया हाथ दिखाई देगा जो भी है उल्टा हो जाएगा तो कान कौन था बाया तो अभी कान कौन सा हो जाएगा दाया कान तो यह बाला सही होगा और के द्वारा सूर्य की रोश्णी के किस्से बनता है यहां पे चार घटना ही दी हुई है वन विक्षेपन परावरतन दुर्बन और वेतिकराण आप इतना समझ लो कि वन विक्षेपन का मतलब क्या है जैसे मालो एक सफेद लाइट आ रही है सफेद लाइट और वो किसी चीज गुजरी वे अपने सात रंगों में तूट जाती है तो इसको तो कहते हैं वन विक्षेपन तो अब यहां पे नाम से ही पता चल रहा है इंडर धनुश का मतलब क्या हुआ कि सात रंगों में तूट गया है तो हमें कही न कि मैं एक मेटे हटा दू हाँ जी दुर्बन के से कहा जाता है कि जब light एक माध्यम से ऐसे पास होती है तो उसका कुछ हिस्सा यहीं absorb हो जाता है रुख जाता है और light का कुछ हिस्सा बाहर निकलता है कुछ हिस्सा बाहर निकलता है यानि कि क्या होता है कि जैसे जो light होती है उसमें ऐसे vertical slide और horizontal light का कुछ combination होता है तो क्या होता है जब इस दरपन से pass होती है तो उसमें से एक तरह का हिस्सा मिट जाता है जैसे या तो ये वाला निकलेगा या किसी particular angle पर रख देने पर ये दरपन है और ये light है या तो ये ऐसे जाएगी या फिर ऐसे जाएगी यानि कि दोनों हिस्से नहीं जाते अंदर तो ये light की intensity काम हो जाती है ठीक है उसे दुर्वन कहा जाता है बैतिकरण किसे कहा जाता है कि जब light आपस में मिलती है तो इसका कुछ हिस्सा ऐसा होता है जो दिखाई देता और कुछ हिस्सा दिखाई नहीं देता उसे बैतिकरण कहते हैं ठीक है आगे चलते हैं तो definitely इंद्र धनुष वाला आंसर क्या होगा बर्ण विक्षेपन इसका मैं आपको एक और उधारन बता दूँ आपसे पूछा जाए आकाश का नीला रंग किसलिए दिखाई देता है तो वो भी किसके बज़े से दिखाई देता है बर्ण विक्षेपन के ब पताने बाली हूँ आप जरत दिहान से देखिएगा ठीक है एक बैक्ती है उसको वो रखा है निकट द्रश्टी दोश अब आपको कुछ चीज़ें याद करवाती हूँ देखिए एक तो होता है निकट द्रश्टी दोश मैंने क्योशन अभी पड़ा भी नहीं है पुरा प और यहाँ पर काम में आएगा उत्तल दरपन उत्तल लेंस या तो ऐसे याद रख लो या ऐसे याद रख लो इसमें उ की मात्र लगी हुई है है ना और यहाँ पर भी उ लगा हुई है तो मुझे तो ऐसे याद रह जाता है कि दूर वाले जो होते हैं आपर उत्तल लेंस द लोगों को ज़्यादा science में थोड़ा problem होती है ठीक है अब इनोंने बूला है कि 20 cm है और 100 cm है बन्दे को दूर देखना है ठीक है कहां पर देखना है अनन्त पर देखना है तो दूर देखना है तो सोच के देखिए कि 20 cm होगा कि 100 cm होगा तो 100 cm वाले use करेगा ना दूर देखना है उसे, अब या तो अकर formula से करना चाहते हो तो यह ऐसे होगा 1 upon f is equal to, जिनको science में समझ है वो 1 upon, यह इस्तिमाल करेंगे formula 1 upon b minus 1 upon u, focus दूरी कितनी है दूर देखना है न, तो 100 वाली use करेंगे, यह v जाएगा minus 1 upon infinite, यह 0 हो जाएगा इसको solve करोगे तो आप 100 आजाएगा, ठीक है आप ऐसे solve को, इसको कर सकते हैं आगला question है, घरों में अर्थिंग का क्या उदेश है, ठीक है तो यह वाला question बैसे RPSC ने इसे काट दिया था, delete कर दिया था अर्थिंग इसलिए कहा की जाती है जो घरीलू उपकरण होते हैं उसमें जब extra current produce हो जाती है तो वो आर्थिंग के माद्यम से जमीन में चली जाती है, और हमें current वगएरा नहीं लग पाता है, कभी आप देखते होंगे जब आर्थिंग घर में कम होती है या आर्थिंग नहीं लगाई जाती तो कभी-कभी devices में devices मतलब fridge हो सकता है या आपका cooler हो सकता है, उसमें current आने लग जाता है तो वो जो extra current होता है उसको जमीन में चला जाए उसके लिए क्या किया जाता है, अर्थिंग का प्रियोग किया जाता है अब देखिए, यहाँ पर अगला question है कि एक अवतल lens है और focus दूरी दे रखी है और अभास ही प्रतिविम की lens से दूरी कितनी होगी, तो मैंने भी आपको एक formula बताया था, देखो, यहाँ काम आजाएगा 1 upon F is equal to 1 upon V minus 1 upon U, एक lens का formula होता है आप इसको रट लीजे, अब आपको simple simple दे रखा है, focus दूरी focus दूरी एप से दिखी जाती है, तो यह हो गया 1 बटे 15, है ना, ज्यादा दरना मत in question को देखे, अब अब तल lens के समुख, बिम्ब को अनंत पर रखा जाता है, यानि कि जो object है, उसको कहाँ पर रखा है, अनंत पर यानि कि u की value किती है, infinite तो 1 upon v is equal to 1 upon infinite 1 upon infinite 1 upon infinite हो जाता है, 0 है ना, यह वाला हिस्सा हो गया, 0 यह वाला हिस्सा हो गया, 0 तो बचा क्या, 1 upon 15 is equal to 1 upon v तो v कितना हो गया, 15 ठीक है, तो यह इसका answer हो जाएगा 15 cm, अगला question है निम्न लिकित में से कौन सा रंग prism के गुजरने पर सबसे जादा बिचलित होता है, अब देखो क्या है, कि जैसे मालो यह white light है, आई और यह रखा हो है prism जब यह white light इसमें से निकलेगी तो यह अपने 7 रंगों में तूट जाएगी इस घटना को हमने क्या काहता, वन विक्षेपन अब चूकि मुझे यह पता है, कि जब सफेद light तूटती है, तो इतना सब बच्चों को पता है, कि वो सात रंग होते हैं, B, I, V, G, Y, O, R बिब ग्योर, ठीक है अब इन्हों ने बोला है, एक तुक्का लगाने है, वो तो option में से गया, अब हमको क्या होता है, कभी-कभी जब हम paper solve कर रहे होते हैं, तो देखिए, करने का तरीका यह होता है, कि सबसे पहले उन question को किया जाए, जिनका right answer हमें पता है, यानि कि तीन answer गलत हमको पता है, और एक answer right वाला हमको पता है फिर हम क्या करते हैं, कि second number पे उनको solve किया जाता है, जिनके दो answer हमको पता है कि गलत है, और दो answer शायद सही हो सकते हैं, हमको sure नहीं है, फिर आती है वारी कि एक question, एक तो हमें पता है कि यह sure है, और तीन उन में से हमें नहीं पता कि क्या होना जिनका एक वाला पता है उसको भी कोशिश करना कि इनका भी तुक्का ना मारा जाए हाँ, दो भाई दो में आप chance ले सकते हो क्योंकि अगर टो भाई टो वाले question, जिसका आपको दो का right पता है दो का गलत का पता है, अगर ऐसे आप 10 question करते हो, तो मान के चलना 5-6 question तो right होई जाएंगे अगर आप 50-50% भी देख लें कि 50% chances हैं कि 5 सही होगा है, 5 गलत तो भी आपके तो plus में ही जाएंगे ना क्योंकि negative तो one third होती है ठीक है, तो भी आप फायदे में रहोगे तो जहां भी आपको two by two का अंदाज हो, बहापे आप तुक्का आराम से लगा सकते हो अब सोच के देखिए यहाँ पर कि सबस्यादा बिचलित कौन होगा, तो जब मुझे विब ग्योर पता है, तो मुझे पता है या तो red answer होगा या बाइलिट answer होगा, है ना, लाल या बैगी नी, ठीक है अब इसका right answer कैसे करते हैं, तो right answer का वो देखिए राइट answer मैं बताती हूँ इसका क्या होगा आप मुझे बताइए जितने भी signal होते हैं, ठीक है red light जो बगेरा होती है, उन signal हो पर कौनसा रंग यूज किया जाता है, लाल रंग, खत्रे का निशान कौनसा होता है लाल, लाल रंग इसलिए यूज किया जाता है, क्योंकि ये बहुत दूर तक दिखाई देता है, अगर एक traffic की light है, या खत्रे का निशान है, वहाँ पर जो लाल रंग लगाया जाता है, वो दूर तक दिखाई देता है, क्योंकि वो अपनी जगे से हटता नहीं है बिचलित नहीं होता, और ये तो क्या कह रहे हैं, बिचलित होना चाहिए तो होना चाहिए, तो कौन बिचलित होगा, benigny बिचलित होगा, लाल, कभी भी बिचलित नहीं होगा, इसलिए रैड कलरसे जब लिखते हैं, तो ये बिचलित Renee नहीं होता है, ये शार्प कलर होता है इसलिए इसमें आखे खराब होने के चांसे थोड़े से जादा होते हैं ठीक है तो चलते हैं next question की तरफ next question है हमारा की जादा नहीं है एक दो और हैं देखिए there are three copper wires तीन हमारे पर तार हैं और तारों की लंबाई दे रखी है एक की लंबाई L है एक की 2L है और एक की L by 2 है और हमको उनके अनुपरस्त काट का शिद्रपल दे रखा है यानि मोटाई दे रखी है A A by 2 और 2A तो यह कह रहा है प्रतिरोध कम से कम कहां पर होगा मतलब न्यूनतम प्रतिरोध कहां पर होगा तो देखें इसका फॉर्मुला होता है प्रतिरोध बराबर L बटे A ठीक है यह आर बराबर L आर डिरेक्ली प्रिपोशनल यह कैशन उपर पूछा गया था ना आपसे वही है ठीक है तो आर इस इकल टू L बटे A अब हम पहले बाले के लिए इसके लिए तो इसके लिए R1 कितना आएगा हमारा L बटे A दूसरे बाले के लिए सॉल्व करो ज़रा तो यह आजाएगा 2 L बटे A बाई 2 इससे दुबारा सॉल्व करेंगे तो आजाएगा 4 L डिवाइड बाई A ठीक है तीसरा बाला ज़रा 2 डिवाइड बाई 2 A ठीक है तो यह हमारा टोटल हो जाएगा 1 अपॉन 4 L अपॉन A ठीक है आद देखिए यह L अपॉन A है यह L अपॉन A है लेकिन यह 4 से गुणा हो रहा है और यह L अपॉन A है लेकिन यह 1 बटे 4 से गुणा हो रहा है तो सबसे कम कौन सा है सबसे कम पू तो कम कॉनसा है ये चार गुना है ये एक गुना है और ये एक बटे चार गुना है तो हमारा राइट आंसर होगा एक बटे चार तो यानि कि एक बटे चार एक बटे चार ये तीसरा बाला तीसरे बाले में ये किया दिया हुआ है तो हमारा आंसर होगा तो आपको अगर नहीं सबज माया है तो अब एक बार बैक करके दुबारा देखिया और नहीं तो मुझे कमेंट में मैसेच कर देखिया अगला क्योशन है और लास्ट क्योशन है आज के लिए हिस्टोन प्रोटीन इन्वाल्ब डियने पैकेजिंग हैव चार्ज मैं आपको एक बात बता देती हूं यह मैं लास्ट में विता रही हूं क्योंकि लास्ट तक जनरली बच्चे वीडियो देखते ही है इसका मतलब है कि आपकी अंदर डेडिकेशन है और सबसे बड़ी बात कbertyन्दर पेशिंस है आप पूरा तसली से बात को सुनते हैं और मान के चलिए आपका selection sure है मैं खुद इसलिए आपको कह रही हूँ क्योंकि मैंने भी बहुत साइ competitive exam दिये हैं और selection भी लिया है और मैं right now job में भी हूँ और में पस इतना सारा time नहीं होता है कि मैं videos बना सकूँ लेकिन फिर भी मुझे लगता है कि मुझे और लोगों की मदद करने ही चाहिए ठीक है तो ये सिर्फ मेरे एक shock है जिसके लिए मैं videos बना रही हूँ तो मैं बस इतना आप लोगों से expect करती हूँ कि आप share कर देना पहुचा देना दूसरे लोगों को आप like करो मत करो subscribe करो मत करो मुझे कोई फरक नहीं पड़ता मैं job में हूँ मेरे लिए ये earning का matter नहीं है वीडियो बनाना मेरे लिए earning का source नहीं है ये मेरा एक shock है एक मेरा passion है तो अगर आप इसे share कर देंगे दूसरे लोगों में तो मुझे खुशी होगी ठीक है share के लिए मैं इसलिए बोलती हूँ कि जादा लोगों तक पहुचेगा तो मेरा जो महनत है काम है वो सफल हो जाएगा ठीक है तो DNA की packaging में सामिल histone protein का अविश कैसा होता है तो histone protein जो होता है वो धनात्मक होता है अब histone क्या होता है आप चित्र में देख सकते है फोटो में यहाँ पे कुछ ball number संरचना होती है जिसके उपर DNA चिपका रहता है देखिए क्या होता है बापस आईए जिस तरह से कुछ बॉल नुमा सनरचना होती है हिस्टोन की और ये क्या करती है अपने चारो तरब DNA को लपेट के रखती है क्योंकि आपने देखा होगा DNA के स्ट्रेक्चर कुछ ऐसा होता है ठीक है? ये काफी लंबे-लंबे होते हैं और इतने लंबे-लंबे धागे नुमा सनरचना अगर कोशिका के अंदर रहेगी तो वो परिशान करेगी ठीक है तो इसलिए क्या होता है ये हिस्टोन इन DNA को अपने चारो तरब लपेट लेते हैं ठीक है? अपने चारो तरब लपेट लेते हैं और ये हिस्टोन जो होते हैं वो धनात्मक होते हैं और ये जो DNA होता है उसमें एक रिनात्मक होता है तो ये रिन और धनात्मक भाग चिपक जाता है आपस में तो ये जो हिस्टोन होते हैं वो धनात्मक होते हैं और सबसे बड़ी बात याप याद रखना हैं किस्टोन जो होतने हैं वो किसके बने होते हैं प्रोटीन के बने होते हैं आगली बार जब गुमा की क्योशन पूछा जाएगा तो यह पूछेंगे आपको किस्टोन किसके बने होते हैं प्रोटीन की यह कहां काम आते हैं DNA की पेकेजिंग में तो यह मिलते कहां पर हैं नावि झाल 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 में जगे झाल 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 का थाकन डूल ड्रूंत कर दो तेह सकते हूं